तो दोस्तों लास्ट टाइम मैंने वीडियो डाली थी Shawn Rhoden versus Phil Heath की उन दोनों के कंपैरिजन के ऊपर, जो कि आप में से कई लोगों को बहुत पसंद आई थी। और कई लोगों ने ये भी कहा था कि रोली विंकलार वर्सेस PHIL HEATH की भी एक वीडियो होनी चाहिए, कंपैरिजन वीडियो होनी चाहिए। तो आज मैं लेकर के आ गया हूँ दोस्तों comparison video between Philip Gerard Heath and Egberton Riolo Vitini Winklaar. तो बड़े अजीब अजीब से आपको नाम लग रहे होंगे। बात करते हैं आज PHIL HEATH और रोली विंकलार के बीच की कंपैरिजन की, और यही वीडियो का आज का दोस्तों टॉपिक है। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, मेरा नाम है विरल, आप देख रहे हैं all about Olympia YouTube channel. आगे बढ़ते इस वीडियो में कंपेयर करते हैं इन दोनों बड़े बॉडी बिल्डर्स को। तो कई सारे दोस्तों ऐसे बड़े चैनल्स हैं जो कि कंपेयर कर चुके हैं ऑलरेडी इन दोनों बॉडी बिल्डर्स को, लेकिन फिर भी यार कंपैरिजन में भी बहुत तरह की बातें होती हैं। जब दो फोटोज़ को अलग अलग कट करके रखा जाता है तो बहुत फ़र्क होता है। जब दो बॉडी बिल्डर्स एक साथ एक स्टेज पर खड़े होते हैं और एक ही फ्रेम के अंदर पूरी उनकी फ़ोटो होती है तो बहुत फ़र्क होता है उस चीज़ का यार, ज़मीन आसमान का इनफैक्ट फ़र्क पड़ जाता है। तो इसी वजह से मैं इस वाली वीडियो में भी पिछली वीडियो की तरह से पूरी एक फ़ोटो लेने वाला हूँ जिसके अंदर चारों बॉडी बिल्डर्स होंगे, यानी कि Roelly Winklaar, Shawn Rhoden, William Bonac और PHIL HEATH, जिससे कि आपको एकदम क्लियर पता लगे कि एक फ्रेम में रोली विंकलार और PHIL HEATH में से कौन जीतता है, कौन सा पोज, और जो ज़्यादा पोजेज को जीत जाएगा, मेजॉरिटी में जो पोजेज जीतेगा वही बनेगा विनर। तो बस स्ट्रेट अवे बढ़ते हैं अपने कंपैरिजन की तरफ और बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों फ्रंट डबल बाइसेप पोज की। तो मेरे हिसाब से वाला पोज़ एक्चुअली थोड़ा सा मैं इसमें खुद ही कंफ्यूज हूँ, वाला पोज़ बहुत अच्छा लग रहा है इसमें। रोली विंकलार के तो देखो यार बेस्ट आर्म्स माने जाते हैं, वन ऑफ the best उनके बाइसेप्स ट्राइसेप्स माने जाते हैं। लेकिन बात सिर्फ यहीं ख़त्म नहीं हो जाती, PHIL HEATH के साथ में भी कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं। यहाँ पर मैं एकदम से ऐसा नहीं कह सकता कि क्लियर विन रोली विंकलार की तरफ जा रही है, हालांकि रोली विंकलार को जीतना चाहिए वाला पोज़, लेकिन PHIL HEATH के साथ में भी कुछ अच्छी चीज़ें हैं, जैसे कि उनके बाइसेप्स के अंदर स्ट्राइएशंस आते हैं, जो कि मैंने शायद ही किसी बॉडी बिल्डर के अंदर देखे होंगे, बाइसेप्स में स्ट्राइएशंस आते हैं। दूसरी बात यह है कि PHIL HEATH की जो वेस्ट है वो रोली विंकलार से ज़्यादा स्मॉल है, भले ही गट निकला हुआ है लेकिन वेस्ट की जो विड्थ है वो कम है। PHIL HEATH के लेग्स जो हैं वो काफ़ी बड़े हैं और बहुत ज़्यादा सेपरेटेड हैं, वहीं रोली विंकलार के लेग्स उनका वीकेस्ट पॉइंट माना जाता है। तो ओवरऑल अगर मैं एक we taper की बात करूँ तो PHIL HEATH की भी we taper सही आ जाती है इस वाले पोज में, क्योंकि भले ही गट निकला हो लेकिन एक वी शेप तो आती है रोली विंकलार की, लेकिन we taper जो है वो ज़्यादा बेटर आती है, उनका अपने मिड सेक्शन के ऊपर ज़्यादा अच्छा कंट्रोल है और रोली विंकलार के बाइसेप्स ज़्यादा पीकी हैं, ज़्यादा बड़े भी हैं, तो इसलिए ये वाला पोज मैं देना चाहूँगा रोली विंकलार को। लेकिन हालांकि मैं ये नहीं कह सकता कि PHIL HEATH इसमें एकदम वर्स्ट लग रहे हैं अगर मैं कंपेयर करता हूँ रोली विंकलार से। शॉन रोडन और PHIL HEATH के केस में तो डेफिनेटली शॉन रोडन बहुत इंप्रेसिव थे, पर यहाँ पे रोली और फिल की अगर मैं बात करूँ तो PHIL HEATH अच्छे लग रहे हैं इस वाले पोज में, सिर्फ अगर मैं उनको रोली विंकलार से यहाँ पे कंपेयर करता हूँ तो, तो डेफिनेटली यहाँ पर एक एज जाता है रोली विंकलार की तरफ पे और वो जीतते हैं ये वाला पोज फ्रंट डबल बाइसेप। दूसरे पोज की बात करूँ तो फ्रंट लैट स्प्रेड आता है इसके अंदर, और फ्रंट लैट स्प्रेड यार डेफिनेटली रोली विंकलार इसमें तबाह कर देते हैं PHIL HEATH को एक तरह से, क्योंकि यार PHIL HEATH के लैट्स वाइड नहीं है बिल्कुल भी। और रोली विंकलार के लैट्स जो हैं one of the widest lats मैं कह सकता हूँ। अभी इन चारों बॉडी बिल्डर्स में तो ज़रूर जब वो बैक लैट स्प्रेड करते हैं तो बहुत ज़्यादा फैल जाते हैं और यही कुछ वो कर रहे हैं फ्रंट लैट स्प्रेड में भी। और एक और चीज़ अच्छी ये देखने को मिल रही है कि रोली विंकलार की जो चेस्ट है वो स्ट्राइटेड है, हालांकि उतनी ज़्यादा उभरी हुई या फिर पॉपअप नहीं हो रही जितनी ज़्यादा PHIL HEATH की चेस्ट बाहर निकल के आ रही है, पर स्ट्राइटेड उनकी चेस्ट है। रोली का मिड सेक्शन पे अपना कंट्रोल है और वहीं PHIL HEATH का जो मिड सेक्शन है वो एकदम प्लेन नज़र आ रहा है, एब्स नज़र नहीं आ रही। रोली विंकलार के मिड सेक्शन में एब्स भी दिख रहे हैं इस वाले पोज में। तो ये वाला पोज रोली विंकलार को जाता है, भले ही उनके लेग्स वीक हों लेकिन तब भी इस वाले पोज को वही ओन कर रहे हैं। तीसरे पोज की अगर मैं बात करूं जो कि है साइड चेस्ट पोज, तो इस पोज में एक्चुअली मैं चाहता हूं कि रोली विंकलार विनर बने, लेकिन यार ध्यान से देखने पर मुझे पता लगा कि इस, इस वाले पोज में PHIL HEATH actually रोली विंकलार को बीट कर रहे हैं। देखो यार रोली विंकलार के जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं इसके अंदर वो ये है कि उनके शोल्डर्स बहुत बड़े हैं PHIL HEATH से, शोल्डर की राउंडनेस बहुत बड़ी जा रही है और रियर डेल्ट्स उनके ज़्यादा डेवलप्ड हैं, इस वजह से और बड़ा शोल्डर नज़र आ रहा है। PHIL HEATH के वहीं रियर डेल्ट्स इस साल उतने ज़्यादा डेवलप्ड नहीं थे। बात अगर मैं करूँ साइड चेस्ट की तो इसके अंदर रोली की चेस्ट भले ही स्ट्राइटेड नज़र आ रही हो पर उन्होंने अपनी लेफ्ट चेस्ट को उतना ज़्यादा टाइटली होल्ड नहीं कर रखा अगर आप देखें, और इसी वजह से उनके शोल्डर और चेस्ट के बीच का सेपरेशन उतना ज़्यादा क्लियर नज़र नहीं आ रहा। PHIL HEATH को अगर हम देखें तो उन्होंने अपनी चेस्ट को एकदम टाइटली होल्ड कर रखा है जो कि क्लियरली देखने को मिल रहा है। दूसरी बात करूँ तो रोली के शोल्डर्स और आर्म्स जो मतलब नीचे बाइसेप्स और ट्राइसेप्स का जो हिस्सा है तो उसके बीच का सेपरेशन भी, शोल्डर्स और नीचे के आर्म्स के बीच का सेपरेशन भी उतना अच्छा नहीं है। मतलब शोल्डर्स का जो सेपरेशन है चेस्ट के साथ में और पूरे आर्म्स के एरिया के साथ में वो उतना अच्छा नज़र नहीं आ रहा अगर मैं उनको कंपेयर करता हूँ PHIL HEATH से। PHIL HEATH के शोल्डर्स एकदम अलग से दिख रहे हैं, आर्म्स नीचे का पोर्शन आर्म्स का अलग से दिख रहा है, चेस्ट और शोल्डर्स एकदम सेपरेटेड दिख रहे हैं। दूसरी बात यह है कि यार रोली विंकलार का जो मिड सेक्शन है वो एकदम प्लेन जा रहा है इस वाले पोज में। आप PHIL HEATH के मिड सेक्शन को देखिए तो जो एब्डोमिनल्स का एरिया है एकदम सेपरेटेड नज़र आ रहा है, उसके अंदर सेरेटिस मसल्स अलग से दिख रहे हैं, एब्स जो है अलग से दिख रहे हैं, वही रोली विंकलार पूरे प्लेन नज़र आ रहे हैं इस वाले पोज के अंदर। तो कई लोग एक्चुअली इस वाले पोज को रोली विंकलार को भी देना चाहेंगे क्योंकि रोली की चेस्ट ज़्यादा स्ट्राइटेड नज़र आ रही है, बट यार PHIL HEATH ओवरऑल कंप्लीट नज़र आ रहे हैं। तो जजेस सिर्फ एक चीज़ को नहीं देखते, वो ओवरऑल जो है बॉडी का डेवलपमेंट देखते हैं, मसल सेपरेशंस कितने अच्छे से नज़र आ रहे हैं, तो उस चीज़ के अंदर फिर ओवरऑल PHIL HEATH ज़्यादा हैवी उतर रहे हैं इस वाले पोज में और मेरे हिसाब से इस वाले पोज को फिर PHIL HEATH जीत रहे हैं। हालांकि रोली विंकलार का पोज ये काफ़ी इंप्रेसिव है लेकिन वो थोड़े से सॉफ्ट नज़र आ रहे हैं, इसलिए ये पोज ज़्यादा PHIL HEATH के खाते में। चौथे पोज की अगर मैं बात करूं तो वो आता है दोस्तों बैक डबल बाइसेप। अब इस पोज में तो ज़्यादा कुछ बात करने की ज़रूरत है नहीं, PHIL HEATH अगर लाइट के आगे भी खड़े हो जाएं तब भी सबको बीट कर सकते हैं इस वाले पोज में, और इसमें कुछ ज़्यादा बताने के लिए है नहीं। फिल का जो ओवरऑल बैक डेवलपमेंट है वो सब हम सबको मालूम है कि कितना इंप्रेसिव, कितना बढ़िया है। जेनेटिकली उनकी बैक बहुत सुपीरियर बैठती है दूसरे बॉडी बिल्डर्स के आगे। और रोली विंकलार की जो लोअर बैक है वो हमें पता है कि वो एक तरह से बहुत शैलो उनकी बैक आती है और वो जेनेटिकली उतनी अच्छे बैक डबल बाइसेप में नहीं है। अगेन PHIL HEATH के जो यार ग्लूट्स वगैरह हैं, हैमस्ट्रिंग्स है, वो बहुत इंप्रेसिव है, हैमस्ट्रिंग्स स्पेशली। तो ये वाला पोज PHIL HEATH को जाता है। अगले पोज पर चलते हैं जो कि है बैक लैट स्प्रेड पोज। तो यार ये वाला पोज ना एक्चुअली कई लोग शायद आप में से PHIL HEATH को देना चाहें क्योंकि उनकी ज़्यादा डेंस बैक आती है और ज़्यादा इंप्रेसिव वो लगते हैं, भले ही उनके छोटे लैट्स हों, लेकिन फिर भी मैं ये वाला पोज यार देना चाहूँगा रोली विंकलार को। मुझे रोली पर्सनली इसमें ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं PHIL HEATH से। एक तो यार विंकलार के जो लैट्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा फैलते हैं, हद से ज़्यादा उनके लैट्स फैल जाते हैं। और उनका अगर आप ट्रैप्स का हिस्सा देखें, जो उनके ट्रैप्स जा रहे हैं और PHIL HEATH के ट्रैप्स से अगर आप कंपेयर करें तो रोली इस चीज़ में डोमिनेट कर रहे हैं उनको, उनके ट्रैप्स ज़्यादा बड़े लग रहे हैं और ज़्यादा डिफाइंड लग रहे हैं। हालांकि PHIL HEATH के जो बैक के अंदर एक पूरा जो एक वो क्रिसमस ट्री वाला जो पोर्शन दिखता है वो फिर रोली विंकलार की बैक में मिसिंग है। लेकिन यार रोली के बैक के अंदर जो सेपरेशन दिखना चाहिए लैट स्प्रेड के अंदर वो मैक्सिमम है इस टाइम पर, और वो इससे ज़्यादा सेपरेटेड बैक नहीं लेकर के आ सकते। और रोली की बैक उतनी ज़्यादा अच्छी ना होते हुए भी वो ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं इस वाले पोज में। अगर आप कंपेयर करें PHIL HEATH को शॉन रोडन से, जैसे मैंने पिछली वाली वीडियो में करा था, तो रोडन तो एकदम प्लेन आ जाते हैं लैट स्प्रेड के अंदर, पर रोली विंकलार एकदम प्लेन नहीं आ रहे। रोली विंकलार के अंदर वो सेपरेशन दिख रहे हैं उनकी बैक की एक एक मसल में, ट्रैप्स के अंदर, लैट्स के अंदर और रियर डेल्ट्स और ट्रैप्स के बीच का मसल्स का जो सेपरेशन है वो सब दिख रहा है। और इस वजह से रोली की विड्थ भी ज़्यादा है, तो इस वजह से ओवरऑल मुझे लगता है रोली विंकलार इस वाले पोज को जीत रहे हैं और ज़्यादा इंप्रेसिव वो मुझे लग रहे हैं। तो इस वाले पोज को मैं रोली विंकलार को देना चाहूँगा। अगेन आप लोग बताइएगा आप लोगों के हिसाब से कौन इस वाले पोज को जीत रहा है। कई लोग शायद आप में से PHIL HEATH ही बोले, तो मैं गलत नहीं कहूँगा, PHIL HEATH भी एक्चुअली विनर हो सकते हैं इस वाले पोज में, लेकिन मैं रोली विंकलार को देता हूँ। अगले पोज की अगर बात करूँ तो आता है साइड ट्राइसेप पोज। ये पोज बड़ा खतरनाक पोज है भाई, क्योंकि इस पोज के अंदर ये दोनों ही बॉडी बिल्डर्स बहुत डोमिनेट करते हैं सारे एथलीट्स को, तमाम पूरी लाइनअप को ये लोग बहुत ज़्यादा डोमिनेट करते हैं। रोली विंकलार के ट्राइसेप्स के बारे में तो कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं, उनके one of the best triceps समझे जाते हैं आज तक के। इनफैक्ट मैं कहूँगा बेस्ट ट्राइसेप्स समझे जाते हैं उनके। PHIL HEATH के ट्राइसेप्स भी बहुत अच्छे समझे जाते हैं, जो उनका साइड ट्राइसेप का पोज है, और उनके ट्राइसेप्स के अंदर स्ट्राइएशंस देखने को मिलते हैं। और ओवरऑल जो शोल्डर्स एंड ट्राइसेप्स दिखते हैं ना इनके इस वाले साइड ट्राइसेप पोज में, वो कमाल के इंप्रेसिव लगते हैं। रोली विंकलार के ट्राइसेप्स में भी स्ट्राइएशंस दिखते हैं, लेकिन उनके ट्राइसेप्स के पीछे के एरिया में ज़्यादा स्ट्राइएशंस दिखते हैं। फ्रंट एरिया जो ज़्यादा एक्सपोज होता है जजेस की तरफ, वो उतना ज़्यादा स्ट्राइटेड नहीं है। PHIL HEATH का वही वाला एरिया ज़्यादा स्ट्राइटेड है, तो वो इसलिए ज़्यादा इंप्रेसिव उतरते हैं इस वाले पोज में। लेकिन यार रोली के ट्राइसेप्स के साइज़ को मैं कैसे इग्नोर कर दूँ, उनके बिल्कुल हॉर्स शू जैसे ट्राइसेप्स माने जाते हैं। तो एक्चुअली बहुत एक कंफ्यूजिंग सा डिसीजन है मेरे लिए भी, और लगता यह है कि अगर मैं PHIL HEATH को जिताता हूँ तो रोली के साथ में नाइंसाफ़ी होती है, और अगर मैं रोली विंकलार को जिताता हूँ तो PHIL HEATH के साथ में गलत होता है। तो इस वाले पोस्ट के अंदर यार एक्चुअली देखो, अगर हम मिड सेक्शन की बात करें तो PHIL HEATH का मिड सेक्शन जो है एक्चुअली उन्होंने कंट्रोल कर रखा है, लेकिन फिर भी उनके साथ एक गट की प्रॉब्लम है, वो हमें वो हमें दिखती है। रोली विंकलार का जो मिड सेक्शन है एकदम उनके कंट्रोल में है और बिल्कुल कोई गट की प्रॉब्लम नहीं है। रोली की जो चेस्ट है वो स्ट्राइशन उसके अंदर हम देख सकते हैं, लेकिन वहीं PHIL HEATH की जो चेस्ट है वो ज़्यादा थिक एंड डेंस नज़र आ रही है। अभी यहाँ मेन बात करता हूँ रोली के ट्राइसेप्स का साइज़ जो है वो बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं यहाँ पे PHIL HEATH को। हालांकि फिल के ट्राइसेप्स स्ट्राइटेड है लेकिन उनका साइज़ उतना बड़ा नहीं है। तो यार इस वाले पोज को मैं रोली विंकलार को देना चाहूँगा। ओवरऑल उनका खड़े होने का तरीका, उनके लेग्स का डेवलपमेंट, उनके मिड सेक्शन पर उनका कंट्रोल, स्ट्राइटेड चेस्ट, तो ये पोज मैं रोली को देना चाहूँगा, लेकिन बहुत ही कम पॉइंट मार्जिन से वो उसको जीतेंगे। अब अगले पोज की अगर बात करें तो दोस्तों वो आता है एब्डोमिनल्स एंड थाई। इस वाले पोज के अंदर एक्चुअली सब लोगों को मालूम है कि PHIL HEATH का जो गट है वो कंट्रोल में नहीं रहता और PHIL HEATH के साथ में एक सबसे ज़्यादा उनका वीक पॉइंट समझा जाता है। लेकिन अगर उनको कंपेयर करा जाए शॉन रोडन के साथ में, यहाँ पर हम लोग कंपेयर उनको कर रहे हैं रोली विंकलार के साथ में, तो यार मेरे हिसाब से इसमें PHIL HEATH उनको बीट कर पा रहे हैं। एक तो PHIL HEATH का जो है देखो वेस्ट जो है उनकी एकदम टाइट रहती है, भले ही गट निकला हो लेकिन वेस्ट की विड्थ उतनी ज़्यादा नहीं है, साथ ही साथ ऑब्लिक्स ज़्यादा क्लियरली दिखते हैं। रोली विंकलार की जो वेस्ट है वो नीचे से फैल जाती है, ऑब्लिक्स दिखते नहीं है। और वहीं PHIL HEATH की एक और अच्छी क्या बात है, जैसे कि लेग्स तो उनके बड़े हैं ही और सेपरेटेड भी है, लेकिन वो लेग्स को इस तरह से खोल करके खड़े होते हैं जिसकी वजह से ना उनकी वेस्ट और ज़्यादा स्मॉल लगती है और उनके एक जो we taper उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है वो भी दिखने लगती है। तो इस वजह से यार ये फिर लेग्स की वजह से, अपने स्मॉल वेस्ट की वजह से, अपने ऑब्लिक्स की वजह से ये वाला पोज मैं देना चाहूँगा PHIL HEATH को। तो रोली के ऑलरेडी यार देखो लेग्स का साइज़ बहुत कम है, ये हम सबको मालूम है, और ऊपर से उतना ज़्यादा उनका डेवलपमेंट नहीं है, और ऊपर से लाइट डालने वाले ने इतना महान काम कर रखा है कि रोली के लेग्स के ऊपर ही सबसे ज़्यादा उस चीज़ को एक्सपोज करा है ताकि वो डिटेलिंग जो है वो बिल्कुल भी ना दिखे। तो एब्स एंड थाई में डेफिनेटली रोली के लेग्स जो है ज़्यादा वाइड हैं, लेकिन उनकी फिर वेस्ट भी वाइड जा रही है, हालांकि मिड सेक्शन पर कंट्रोल अच्छा है पर लेग्स एकदम से वहाँ पर वीक आ जाते हैं। तो इस वजह से ओवरऑल ये पोज जाता है PHIL HEATH के खाते में। अब अगर नेक्स्ट और फाइनल पोज की बात करूं जो आता है मोस्ट मस्कुलर, ये पोज रोली विंकलार का भी one of the strong point माना जाता है, ये पोज PHIL HEATH का भी स्ट्रॉन्ग पॉइंट माना जाता है। भले ही PHIL HEATH का साइज़ कम है, उनके शोल्डर्स उतने ज़्यादा इस बार राउंडेड या डेवलप नहीं थे रोली विंकलार जितने, और PHIL HEATH का जो रियर डेल्ट था शोल्डर का वो भी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं था, लेकिन फिर भी यार PHIL HEATH इस वाले पोज में डोमिनेट कर पा रहे हैं। जब वो मोस्ट मस्कुलर करते हैं तो उनके शोल्डर्स के तीनों हेड्स क्लियरली दिख रहे हैं इस पोज में, रोली विंकलार के भी दिख रहे हैं, पर PHIL HEATH के हेड्स जो है ज़्यादा बड़े दिख रहे हैं, ज़्यादा पॉप आउट हो रहे हैं। और PHIL HEATH के आर्म्स में जो एक ग्रेनीनेस है, एक जो हार्डनेस है, रोली विंकलार के आर्म्स में उतनी ज़्यादा हार्डनेस नहीं है। उनके आर्म्स और शोल्डर हेड्स प्लेन नज़र आ रहे हैं। और PHIL HEATH की चेस्ट जो है कितना ज़्यादा डोमिनेट कर रही है, एकदम स्ट्राइटेड थिक डेंस उनकी चेस्ट है। रोली की चेस्ट हालांकि स्ट्राइटेड है पर थिक और डेंस नहीं है। PHIL HEATH के लेग्स इसके अंदर कितने ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं, हालांकि उनकी बेली जो है वो अभी भी हैंग कर रही है, लेकिन फिर भी ओवरऑल PHIL HEATH ज़्यादा मस्कुलर लग रहे हैं इस वाले शॉट के अंदर। स्पेशली उनके अगर मैं शोल्डर्स के और आर्म्स की ग्रेनीनेस और हार्डनेस को नोटिस कर रहा हूँ तो वो चीज़ ज़्यादा अच्छे से नज़र आ रही है रोली विंकलार के कंपैरेटिवली।
तो यार यही तो एक बात है जिस वजह से PHIL HEATH को द गिफ्ट कहा जाता है, क्योंकि हमने देखा इस वाले MR OLYMPIA में उनके अंदर साइज़ कम था, उनके रियर डेल्ट्स उतने ज़्यादा बड़े नहीं थे जितने रोली विंकलार के थे, लेकिन फिर भी मोस्ट मस्कुलर के अंदर उन्होंने रोली को बीट कर दिया, जो कि रोली का भी one of the best pose माना जाता है। और कई बार रोली को इसके लिए मोस्ट मस्कुलर का अवार्ड भी मिला है, हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए। तब भी PHIL HEATH रोली को बीट कर जाते हैं। और दोस्तों यही वजह है कि जेनेटिक्स का भी एक काफ़ी अहम रोल होता है बॉडी बिल्डिंग के अंदर। तो ये वाला पोज ओवरऑल मैं देता हूँ PHIL HEATH को। तो अब आते हैं दोस्तों हम लोग मुद्दे की बात पर और देखते हैं PHIL HEATH ने कितने पोजेस जीते। तो फिल ने जो पोजेस जीते हैं वो हैं side chest, back double bicep, abdominals and thigh and most muscular. चार पोजेस बाकी के बचते हैं और वो जीतते हैं रोली विंकलार, जो कि है front double biceps, front lat spread, side triceps और बैक लैट स्प्रेड। ये चार पोजेस जीते हैं रोली ने। तो इसका मतलब बात बराबर की हो गई, चार पोजेस फिल जीतते हैं, चार पोजेस विंकलार जीतते हैं मेरे अकॉर्डिंग। तो जीता कौन इन दोनों में से, रोली विंकलार या फिर PHIL HEATH? जबकि रोली विंकलार के पास तो पीपल्स चैंपियन अवार्ड भी है, तो कायदे से तो रोली विंकलार को जीतना चाहिए। आप लोग दोस्तों नीचे कमेंट्स में बताइएगा कि इन दोनों में से किसको विनर होना चाहिए था। अ, दोनों ने चार पोजेज में एक दूसरे को बीट करा मेरे अकॉर्डिंग, और पीपल्स चैंपियन अवार्ड मिलता है रोली विंकलार को, तो विनर किसको होना चाहिए था? एक्चुअली इस चीज़ के बारे में मैं अभी कुछ नहीं बोलूँगा और मैं बोलूँगा, अ, आने वाली लगभग एक दो वीडियोस बाद, जब मैं बताऊंगा कि इन दोनों में से विनर एक्चुअली किसको होना चाहिए था, क्योंकि ये, ये छोटी बात नहीं है, ये एक बहुत बड़ी बात है। ये टॉपिक थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल होने वाला है, अगर इसी वीडियो में सब कुछ बता दूंगा तो काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाएगा। तो इसके ऊपर मैं एक अलग सी वीडियो बनाऊंगा और उसके ऊपर मैं डिटेल में बताऊंगा कि कायदे से क्या रोली विंकलार को सेकंड आना चाहिए था या नहीं आना चाहिए था। फिलहाल तो आप लोग ज़रूर कमेंट्स में नीचे बताइएगा कि आपके हिसाब से क्या रोली को सेकंड पे होना चाहिए था, PHIL HEATH को थर्ड पे होना चाहिए था। लिखिएगा ज़रूर कमेंट्स के नीचे। कल दोस्तों एक मैं वीडियो डालूंगा आनंद आर्नोल्ड के ऊपर, जो कि आप में से कई लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि इनके ऊपर वीडियो बनाओ, और डेफिनेटली वो एक बहुत उन्होंने बड़ा काम करके दिखाया है। एक इंडियन बॉडी बिल्डर, वो भी handicapped wheel chair body builder, जो कि सेकंड प्लेस लेकर के आए हैं इस साल के MR OLYMPIA में, उनके ऊपर डेफिनेटली एक वीडियो बनती है। वो वीडियो मैं दोस्तों कल लेकर के आऊँगा, इंतज़ार करिएगा उस वीडियो का। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, अगली बार फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।